हेलो एवरिवन निसा की हेल्दी रसोई में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो आज मैं मैगी की रेसिपी बनाने वाली हूँ जो की ग्रेवी वाली है तो ये देखिए कितनी ही टेश्टी बन रही है ये मैगी की रेसिपी तो एक बार मेरे तरीके से ये रेसिपी आप बना चाहेंगे क्योंकि बहुत ही टेश्टी बनकर तयार होगी तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाना है तो सबसे पहले हम कड़ाई में ओईल डालेंगे और उसमें कटे हुए थोड़े लाजन डालेंगे और थोड़े हरी मिर्च डालेंगे इंको डालने के बाद हम थोड़े दे लेंगे हलका ब्राउन होने तक जादा नहीं भोनना है बस थोड़ा ही भूनना है और इसके बाद हम एक कट हुए सिम्ला नि स्ट कर देंगे दिखेश इसे भी भून लेना है इन्हें के साथ बस दो मिनिट के लिए इससे भूनना है क्योंकि है धी को है भी तरीके थोड़े से मसाला डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे तो इनको सभी को भून लेना है दो मिनट के लिए इन सब्जीयों के साथ तो दोस्तों अगर आपके पास और भी कोई सब्जियां हो जैसे कि गांजर मतर पत्ता गोभी हो तो आप इसमें एट कर सकते हैं और मैगी बनाने का मनना करें तो आप ये ग्रेवी वाली मैगी बना दें और बच्चों को रोटी के साथ सर्व करें या पराठे के साथ सर्व करें बच्चे बहुत मन से ही खा लेंगे तो चलिए मसाले भून चुके हैं इसमें हम पानी एट कर देते हैं तो आप अपने कोडिं में डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो देखिए अच्छे से मिक्स करना है अगर आपको पानी कम लगे तो थोड़ा और एट कर दे तो चलिए इसे हम ढग देते हैं 10 मिनट के लिए उसके बाद हम चेक करेंगे तो चलिए 10 मिनट हो चुके हैं तो देखिए अभी थोड़े और ही पकेंगे क्यूंकि हमें थोड़ी गाड़ी ही रखनी है तो इसके वज़े से थोड़ी से और पका लेंगे तो देखिए कितनी ही टेश्टी बन कर तयार हो रही है हमारी ये मैगी की रेसिपी तो देखिए अब हमारी ये मैगी बन कर तयार हो चुकी है और इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं अगर इस तरीके से रखेंगे तो आप रोटी पराठे दोनों से खा सकते हैं ज्यादा पानी ना रखे नहीं तो अच्छे नहीं लगेंगे तो आप इसकी लूप देख सकते हैं कि कितने ही यम्मी और टेष्टी बन कर तयार हुई है तो चलिए दोस्तो इसे एक प्लेट में हम निकाल लेते हैं तो ये देखिए हमारी मैगी की रेसिपी अब बन कर तयार हो चुकी है तो दोस्तो अगर घर में सबजीया ना हो तो इस तरीके से ग्रेवी वाली मैगी बनाईए बच्चे क्या बड़े भी सब मांग कर खाएंगे और ये जल्दी से बनकर तैयार भी हो जाती है अगर बच्चो को फटा फट लंच बॉक्स में कुछ देना हो तो ये भी दे सकते हैं बनाकर तो दोस्तों अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती हो तो प्लीज लाइक सेर और सब्सक्राइब करिएगा थैंक्यू बाबाई टेक क्या